Good morning everyone. So आज हम डिस्कस करेंगे हमारे 26 अगस्त, आज है 26 अगस्त, तो Current Affairs डिस्कस करेंगे Common Eligibility Test के लिए। और जितने भी आपके डिफरेंट एग्जाम्स हैं, आपके डिफेंस exam, स्टेट exam, सब में ये आपको Current Affairs हेल्प करेंगे। तो देखते हैं आज के Current Affairs में हमारे क्वेश्चंस। तो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and Gmail ID के साथ। और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर शेयर की जाती है Dr Vipan Goyal के नाम से। इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूं, तो यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगेन आपको Dr Vipan Goyal सर्च कर लेना है तो आप मुझे मिल जाएंगे। एंड, uh, दो पेड कोर्सेज आते हैं मेरे, एक आता है जीएस कोर्स, एक आता है जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। दोनों ही मैंने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली कोर्स बनाए हैं। इकतीस तारीख तक आप इन कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। अगर आप जीएस कोर्स परचेज करते हैं, अगर आप ये डिस्काउंट जो कूपन लगाओगे वीआईपी फाइव हंड्रेड, तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। और जनरल अवेयरनेस के टेन थाउजेंड एमसीक्यू के अंदर जो है आपकी E M I, E M I available है। इकतीस तारीख तक ये कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, आप इन कोर्सेज को परचेज कैसे करेंगे? Study IQ ऐप आपको डाउनलोड कर लेनी है। Study IQ ऐप जो है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, या इसका लिंक नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो जैसे ही डाउनलोड करेंगे, होम पेज के ऊपर आपको बेस्ट सेलिंग कोर्स दिखेगा। यहाँ पे व्यू ऑल के ऊपर बटन दबाना, तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा जीएस कोर्स और लास्ट में जाके आपको दिखेगा बिल्कुल आपके टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। तो अगेन बहुत अच्छे से कोर्सेज बनाए हुए हैं, अपनी प्रेपरेशन को आगे बढ़ाने के लिए इन कोर्सेज को यूज़ कीजिए। तो देखिए जी, आज हमारे क्वेश्चन क्या कहता है। एक तो, एक तो मैं आपको चीज़ बता दूं, आज लेक्चर स्टार्ट करने से पहले कल मैंने कुछ करेक्शंस थी हमारी जो पिछले लेक्चर्स की, तो वो पहली बार ऐसा हुआ था कि मेरे से गलत बोला गया, नाम गलत बोला गया, तो वो दो करेक्शन मैंने आपको जो है टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर डाल दी थी, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। ठीक है, तो चलते हैं जी, आज हमारा क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है। Which will become the first state in country to offer the government jobs on the basis of CET score. CET score is the Common Eligibility Test, जो मैंने कल कंबाइंड बोल दिया था, एक्चुअली कॉमन है ये, Common Eligibility Test। ठीक है, तो अब ये कौन सी सरकार जो बनी है जिसने Common Eligibility Test के लिए जो है आपके जो ये जो है आपकी पहला राज्य जो बनेगा वो नौकरी देगा। मैंने आपको बताया था कि आगे जो है Common Eligibility Test ही आपका चलने वाला है, तो आप इसी चीज़ के ऊपर फोकस कीजिए। तो आप जो है बनेगा मध्य प्रदेश। ये मध्य प्रदेश स्टेट है जिसने पहली बार ये कारनामा किया है, नॉट कारनामा, उन्होंने बोला है कि हम CET स्कोर के ऊपर गवर्नमेंट जॉब्स दे देंगे। अब बात यहाँ पे ये आती है कि मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की जो कैपिटल है वो है भोपाल। एंड शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान जो शिव, शिवराज सिंह चौहान जो हैं इनके सीएम हैं। मध्य प्रदेश की जो गवर्नर हैं वो है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल जो है एक्चुअली यूपी स्टेट की गवर्नर हैं। इनको एडिशनल आनंदीबेन पटेल को यहाँ पे एडिशनल गवर्नर का स्टेटस दिया गया है कि आप यहाँ पे का कार्यभार संभालिए। तो यहाँ पे CET की बात आ गई है। दूसरा है जी, एक आपको पता होना चाहिए महाराष्ट्र स्टेट। महाराष्ट्र स्टेट के अंदर जो है जितने भी ओनली लोकल रेजिडेंट हैं जिनको मराठी आती है वही गवर्नमेंट जॉब में हिस्सा ले सकते हैं। ऐसे ही आपकी स्टेट है मेघालय। मेघालय के अंदर जो है गवर्नमेंट जॉब्स के लिए बोला गया है गैरो, खासी, जयंतिया के जितने भी ट्राइबल पीपल हैं वहाँ पे 80% रिजर्वेशन के लिए मेघालय में करी गई है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा C option, Madhya Pradesh is the correct one. Which short film was on the first prize in the online patriotic short film contest organized by the Ministry Ministry of Information and Broadcasting? यानी कि जो आपका सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय है उसके द्वारा आयोजित किया गया था ऑनलाइन देशभक्ति लघु फिल्म प्रतियोगिता। उसमें प्रथम जो प्राइज़ मिला है, पहला प्राइज़ जो मिला है वो किसको मिला है? तो वो मिला है एम आई को। M I that is A option क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। और इसको डायरेक्ट किसने किया था? अभिजीत पॉल ने। किसने? अभिजीत पॉल ने इसको डायरेक्ट किया था। तो फर्स्ट रैंक जो बना है वो एम आई का बना है। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके अंदर जो है शॉर्ट फिल्म ने जो है एक लाख रुपए का प्राइस जो है इसके अंदर जीता है। अगेन आपकी मिनिस्ट्री कौन सी है? Ministry of information and broadcasting. अगर मैं बात करूं कि दूसरा प्राइस किसका किसने जीता है, अब इंडिया बनेगा भारत, यानी कि इन्होंने जीता है सेकेंड प्राइज। अब इंडिया बनेगा भारत, इन्होंने सेकंड जीता है। टेन रुपीज़ ने थर्ड जीता है और फर्स्ट किसने जीता है? एम आई ने जीता है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर की। ये इनके मिनिस्टर कौन है? प्रकाश जावड़ेकर जी। प्रकाश जावड़ेकर जी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड एक चीज़ और आपको बताना हो कि जितने भी आपके जो फिल्म सिटीज़ के साथ, फिल्म एक्टिविटीज़ के साथ जो लिंक करते हैं और जितने भी आपके जो जितने भी आपके जो हैं फिल्म एक्टिविटीज़ के साथ जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी हमने रैशनलाइजेशन और प्रोफेशनलाइजेशन यानी कि प्रोफेशनली वे में और रैशनल वे में जो है काम करें। और इसके लिए एक कमेटी बनाई गई है, बीमल जुल्का। बीमल जुल्का कमेटी बनाई गई है। और बीमल जुल्का जो हैं ये अभी हमारे देश के क्या हैं, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं। अभी इसके नाम से मेरे को एक चीज़ याद आती है कि जो आपका फिल्म फेस्टिवल्स के साथ अभी हमारा सिक्सटीन्थ एडिशन हुआ था किसका, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का। इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का जो है सिक्सटीन्थ एडिशन हुआ था, वो कहाँ से स्टार्ट किया गया था? मुंबई से स्टार्ट किया गया था। और central board of film certification CBFC, central board of film certification के जो सीईओ हैं वो अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम क्या है? रविंदर भाकर। रविंदर भाकर, ये भी आपको ध्यान रखना है। Central central board of film certification के रविंदर भाकर जो हैं वो सीईओ हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? M I is the correct answer.
कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने जो है बोला है कि हम 50 लाख रुपए इंश्योरेंस कवर देंगे प्राइवेट डॉक्टर को अगर वो कोविड नाइन्टीन से मर जाता है? तो ये कौन सी जो है सरकार ने बोला है? ये महाराष्ट्र सरकार ने बोला है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, गवर्नमेंट ने बोला है। और एक चीज़ आपको बताने बता देता हूँ कि जो है I F S C A, what is this? International Financial Service Centre Authority, international film international financial service centre authority, इसके जो चेयरपर्सन हैं वो कौन अपॉइंट किए गए हैं? इंजेती श्रीनिवास। कौन? इंजेती श्रीनिवास, इंपॉर्टेंट है। इंजेती श्रीनिवास जो है अपॉइंट किए गए हैं international film international financial service centre authority के चेयरपर्सन। अभी इंश्योरेंस के ऊपर दो तीन क्वेश्चन और याद कर लेते हैं। एक है डिजी, डिजी जो है डिजिट, सॉरी डिजिट जो है एक आपकी ऑनलाइन इंश्योरेंस कंपनी है जिसने कोरोना वायरस के लिए प्रोडक्ट्स के ऊपर जो है उन्होंने लॉन्च किया है, इंश्योरेंस लॉन्च करी है। ऐसे ही एक स्टार हेल्थ, स्टार हेल्थ जो है ये एक इंश्योरेंस कंपनी है, इन्होंने यंग स्टार, यंग स्टार जो है इंश्योरेंस जो है यंग स्टार इंश्योरेंस जो है इन्होंने स्टार्ट किया है और ये साउथ के अंदर है यह स्टार हेल्थ। और एक चीज़ और आपको बताता हूँ, आईसीआईसी लोम्बार्ड, आईसीआईसी लोम्बार्ड ने भी जो है कोविड नाइन्टीन के लिए जो है इंश्योरेंस कवर किया है, आईसीआईसी लोम्बार्ड। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? B option is the correct answer, Maharashtra is the correct answer. ये सारे इंश्योरेंस चीज़ें जो हैं आपको पता होनी चाहिए, पेपर में पूछी जा सकती हैं। उत्तर प्रदेश ने अभी जो है प्लान ऑफ कॉपरेशन जो है किसी कंट्री के साथ साइन किया ताकि जो बुंदेलखंड के अंदर रीजन के अंदर जो वाटर क्राइसिस का पार्ट चल रहा है, पानी वहाँ पे नहीं आ रहा और पानी का संकट है, तो किस देश के साथ इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है? तो ये साइन किया है इसराइल के साथ। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा। अब किसने किया है जी? आपके उत्तर प्रदेश सरकार ने। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ है। लखनऊ जो है गोमती रिवर के किनारे पे है। आनंदीबेन पटेल इनकी गवर्नर हैं, योगी आदित्यनाथ जो हैं इनके सीएम हैं। अब बात करते हैं इसराइल की, तो इसराइल की जो कैपिटल है डेट इज़ जेरूसलेम और इनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है Benjamin, Benjamin Netanyahu, Benjamin Netanyahu, this is important, clear. ये जो हैं इसराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं ये, ठीक है। और इनकी जो करेंसी है वो है shekel, Israeli shekel is the currency. अब बात यहाँ पे ये आती है वाटर क्राइसिस की बात तो हमने डिस्कस कर ली। अभी जो है अभी कावेरी वाटर, जो कावेरी वाटर इशू था हमारा, कावेरी वाटर इशू, ठीक है, तो कावेरी रिवर वाटर मैनेजमेंट की अथॉरिटी जो है वो किसके पास चली गई है अभी? जल शक्ति मंत्रालय के ऊपर, जल शक्ति मिनिस्ट्री के ऊपर। और जल शक्ति मिनिस्टर कौन है हमारे जल शक्ति के? That is Gajendra Shekhawat, Gajendra Shekhawat हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। और एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ कि गुजरात ने, गुजरात ने अभी जो है बात करी है चाइना के साथ। गुजरात क्या कह रहा है कि जितने भी आपके वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइज़र हैं, वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइज़र हैं, ये कहाँ से इंपोर्ट करने वाले हैं? Water water fertiliser water soluble fertiliser वो चाइना से जो है जो है इंपोर्ट करेंगे। ये किसने बोला है? गुजरात सरकार ने बोला है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये याद रखनी है। अच्छा एक चीज़ और देखिए, अभी एक रिजर्वायर था, तेलंगाना के सीएम ने रिजर्वायर जो है इनॉग्रेट किया था। उस रिजर्वायर का जो नाम है that is in the Konda Pochamma, Konda Pochamma, Konda Pochamma reservoir है। ये कहाँ पे है? सीधीपेट में, सीधीपेट में। और किसने किया था? That is Telangana के सीएम ने, चंद्रशेखर राव जी ने ये लॉन्च किया था। ये दिमाग में ऐसे आ गया तो मैंने बता दिया आपको। तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि जितने भी रिजर्वायर्स के ऊपर इश्यूज हैं वो ये चलते आ रहे हैं। नेक्स्ट देखिए जी, कौन से बैंक ने लॉन्च किया है green deposit programme for the corporate clients? यानी कि किस बैंक ने कॉर्पोरेट ग्राहकों के लिए ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम लॉन्च किया है? ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम लॉन्च किया है, तो ये लॉन्च किया है एचएसबीसी इंडिया ने, एचएसबीसी इंडिया ने लॉन्च किया है। Very very important. HSBC India के जो हेडक्वार्टर हैं वो हैं लंदन, लंदन जो हैं लंदन हेडक्वार्टर हैं और इनके सीईओ का नाम क्या है? It's Noel Quinn. Noel Quinn is the name of the जो है आपके सीईओ का एचएसबीसी के। अब बात है, मैंने आपको बताई थी कि लंदन इसके हेडक्वार्टर हैं। लंदन में हेडक्वार्टर किसके हैं? एमनेस्टी इंटरनेशनल के, जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती है। कॉमनवेल्थ के भी हेडक्वार्टर हैं। Super important, clear. Bank के, बैंक के साथ आपको एक बुक का पता होना चाहिए। एक बुक लिखी गई थी overdraft, overdraft saving the Indian saver, overdraft saving the Indian saver. ये बुक जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है ये पूछा जा सकता है आपसे, और ये लिखी गई थी पूर्व आरबीआई के गवर्नर उर्जित पटेल द्वारा। उर्जित पटेल जी द्वारा ये बुक लिखी गई थी, overdraft saving the Indian saver. Very very important, clear. और अभी जो है कोविड नाइन्टीन का समय चल रहा है, तो इसके लिए जो वर्ल्ड बैंक है बाकी जितने भी डिफरेंट कंट्रीज़ हैं उनको 12 बिलियन जो है डॉलर प्रोवाइड करेगा, 12 बिलियन का पैकेज प्रोवाइड कर रहा है। ऐसा ही नाबार्ड ने भी किया था। नाबार्ड ने गांव के अंदर किया था। गांव के अंदर कैसे कि उनका फिस्कल जो है इम्बैलेंस हो रहा था, रूरल बैंकिंग सिस्टम का जो, जो रूरल बैंकिंग सिस्टम का जो काम है वो बिगड़ रहा था, इसलिए इन्होंने 1.46 लाख करोड़ जो है इन्फ्यूज़ किए पैसे कहाँ पे, रूरल सेक्टर के अंदर, ताकि आपका जो है उनका फिस्कल मतलब पर्टिकुलर ईयर जो है ख़राब ना हो। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। कौन से आईआईएम ने जो है कौन से आईआईएम ने एमओयू साइन किया है स्विट्ज़रलैंड बेस्ड हेल्प लॉजिस्टिक के ऊपर? तो ये जो है कौन से आईआईएम ने साइन किया है? तो ये साइन किया है that is the IIM Kozhikode, IIM Kozhikode. यानी कि भारतीय प्रबंधन संस्थान ने स्विट्जरलैंड स्थित हेल्प लॉजिस्टिक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, कोझिकोडे ने साइन किए हैं। Kozhikode is the correct answer. अभी एक आईआईटी मंडी, आईआईटी मंडी और जो है नाबार्ड, इन्होंने भी एक एमओयू साइन किया है ताकि जो है ये लोग क्या करने वाले हैं, farmer friendly technology, farmer friendly technology के ऊपर काम करने वाले हैं। और एक चीज़ और याद करिए, क्वायर, कॉयर जो है एक बोर्ड है, कॉयर एक्चुअली क्या है? कोकोनट, कोकोनट फाइबर, ठीक है, कोकोनट फाइबर की बात आ रही है कॉयर। इन्होंने जो है आपका आईआईटी मद्रास के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है ताकि ये आर एन डी का काम कर सकेंगे, आर एन डी का काम कर पाएंगे। This is super important. और एक चीज़ है, अभी रिसेंटली आईआईटी खड़गपुर न्यूज़ में था, आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी खड़गपुर जो है उसको जो है आपका फिफ्टी सेवन्थ रैंक मिला है। किस में फिफ्टी सेवन्थ रैंक मिला है? जो आपका सेकंड एडिशन था इम्पैक्ट रैंकिंग का, second edition of impact ranking, इसमें आपके आईआईटी खड़गपुर को जो है स्थान मिला है 57। और ये इम्पैक्ट रैंकिंग है क्या? ये उन एरियाज़ के ऊपर बात करती है जो सस्टेनेबल ग्रोथ करते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करते हैं, यानी कि धीरे धीरे जो है पूरे की पूरी ऐसी चीज़ों को यूज़ नहीं करते कि जो अगर आपके पास अबंडेंस है आज ही चीज़ यूज़ कर दो, धीरे धीरे चीज़ों को यूज़ करते हैं ताकि फ्यूचर जनरेशन भी जो है उसको यूज़ कर सके। तो इस क्वेश्चन का आंसर है जी आपका C option, I M Kozhikode. Gopala Swami Iyengar Kasturi Rangan जो है अभी रिसेंटली इनका देहांत हो गया है, ये किस स्पोर्ट्स के साथ संबंधित थे? तो आपको पता ही लग गया होगा ये क्रिकेट के साथ संबंधित थे। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, cricket is the correct answer, D option. अभी रिसेंटली बहुत सारे प्लेयर्स ने जो है रिटायरमेंट ली है, जैसे इरफान पठान ने ली थी, और उसके बाद जो है महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना, इन लोगों ने जो है पूरे के पूरे जो है स्पोर्ट्स से रिटायरमेंट ले ली है। आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? क्रिकेट बनेगा। अच्छा एक चीज़ और आपको बताता हूँ कि क्रिकेट के से याद आया, अभी वाडा, that is world anti doping agency, वाडा ने जो है एक जो है मतलब एंटी डोपिंग को प्रमोट करने के लिए जो है एजेंसी ने ट्रू डे सेलिब्रेट किया, ट्रू डे, जिसमें बहुत सारे जो लोग हैं पार्टिसिपेट करते हैं और एंटी डोपिंग को प्रमोट करते हैं। और ये ट्रू डे कब मनाया गया था? अप्रैल नाइन को मनाया गया था, नौ अप्रैल को मनाया गया था। वाडा क्या है? वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर हैं। मॉन्ट्रियल जो है वो किस और किस चीज़ का हेडक्वार्टर है? That is I C A O का, आई सी ए ओ का, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, cricket is the correct one. Chhatarpur police जो है किस राज्य का, उसने एक कैंपेन चलाई, एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। मतलब क्या है कि एक संकल्प कीजिए जो आप एल्डर्स को कमिटमेंट प्रोवाइड कर सकें, उनको बचाने के लिए काम कर सकें, उनकी देखभाल के लिए काम कर सकें। तो ये जो लॉन्च किया है, ये लॉन्च किया है किसने? मध्य प्रदेश ने। Answer is D option is the correct answer. Madhya Pradesh के सीएम का जो नाम है वो है शिवराज सिंह चौहान और आनंदीबेन पटेल जो हैं इनके गवर्नर का नाम है। और मध्य प्रदेश की कैपिटल है, मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, ये भी आपको पता होना चाहिए। अभी रिसेंटली जो है हरसिमरत कौर बादल, हरसिमरत कौर बादल जो हैं ये फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ की मिनिस्टर हैं। इन्होंने अभी कॉन्फ्रेंस करी किसके साथ? फिक्की के साथ, फिक्की के साथ, ठीक है। अब फिक्की क्या है? Federation of Indian chambers of commerce and industry, industry के साथ जो है इन्होंने एग्रीमेंट साइन, मतलब इन्होंने जो है मीटिंग करी और वर्ल्ड की और इंडिया की जो जितनी भी लीडिंग इंडस्ट्री मेंबर्स हैं उनके साथ मीटिंग करी और आगे जो है स्टेप लेने की बात करी जा रही है। तो फूड फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर हैं कौन? हरसिमरत कौर बादल। सुपर इंपॉर्टेंट। और एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ, आईएसओ सर्टिफिकेशन, आईएसओ सर्टिफिकेशन जो है tribal hostels, ISO certification tribal hostels को मिला था। ये कौन सी स्टेट ने दिया था? उड़ीसा स्टेट ने दिया था। और उड़ीसा स्टेट के सीएम हैं Naveen Patnaik ji. Super important question है, तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है जी आपका? Again Madhya Pradesh is the right answer. अभी मैंने यहाँ पे फिक्की वर्ड यूज़ किया था। फिक्की जो है 1927 में इसकी बात करी गई थी, जी डी बिरला, घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम दास, पुरुषोत्तम दास इन्होंने जो है स्टार्ट किया था फिक्की। और ये जो है लीडिंग आपकी ऑर्गेनाइजेशन है जो बिजनेस के लिए काम करती है। और ये एडवाइस किसकी थी? ये महात्मा गांधी जी की एडवाइस थी, तभी ये फिक्की खुला था 1927 में। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, मध्य प्रदेश। हमारे देश के इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया जो हैं अभी रिसेंटली कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो वो अपॉइंट किए गए हैं Rajiv Kumar. Answer is A option. अभी जो इससे पहले थे वो थे अशोक लवासा। अशोक लवासा जो हैं वो क्या बन गए हैं? That is Asian Development Bank के वाइस प्रेसिडेंट बन चुके हैं। और जो इनके प्रेसिडेंट का नाम है that is Masatsugu Asakawa. Masatsugu Asakawa जो है इनका नाम है प्रेसिडेंट का एडीबी के। एडीबी के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मनीला के अंदर है, फिलीपींस के अंदर। फिलीपींस की कैपिटल मनीला है और इसकी जो करेंसी है that is पैसो। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है जी आपका? A option is the correct answer, Rajiv Kumar. अभी एक चीज़ और आपको बताता हूँ कि बहुत सारे जो लोग हैं, लोगों को अपॉइंट किया गया। S N Rajeshwari, S N Rajeshwari इनको क्या अपॉइंट किया गया था? एस एन राजेश्वरी इनको ओरिएंटल इंश्योरेंस के, ओरिएंटल इंश्योरेंस के जो हैं जो आपके C M D that is chief and managing director appoint किया गया था। और अभी जो है एक रिसेंट अपॉइंट हुई थी सलमा लखानी, ये नाम आपने सुना होगा न्यूज़ में, सलमा लखानी। सलमा लखानी जो हैं ये लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं कहाँ की? एल्बर्टा, एल्बर्टा, ठीक है। ये एल्बर्टा कहाँ पे है आपका? कनाडा के अंदर। और सलमा लख लखानी जो हैं एल्बर्टा से जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है और पहली मुस, पहली मुस्लिम लेडी बनी है जो कनाडा के अंदर इस पोस्ट को उन्होंने मतलब होल्ड किया है, lieutenant governor of Alberta. Super super important question है। तो आंसर इसमें क्या बनने बनेगा जी आपका? A option. अच्छा, मैंने अभी आपको जो है आपकी बात करी थी फिक्की की, तो आपको अगर ये आ जाता वर्ड पेपर में F S S A I that is called food safety and food safety and safeguard authority of India. अब इसके अभी जो है नए सीईओ अपॉइंट किए गए थे, उनका नाम क्या था? अरुण सिंघल। अरुण सिंघल ये जो है अपॉइंट किए गए हैं एज ए सीईओ जो है आपका food safety and standard authority of India के। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा।
कौन सी मिनिस्ट्री ने एमओयू साइन किया है मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के साथ ताकि जो है वो स्किल डेवलपमेंट कौशल विकास कर सके, कहाँ पे? पोर्ट्स और मरीन सेक्टर्स के अंदर, पोर्ट और समुद्री क्षेत्रों में कौशल विकास कर सके। तो ये किस मिनिस्ट्री के साथ जो है मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग ने किस मिनिस्ट्री के साथ एग्रीमेंट किया है? तो वो किया है मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट के साथ। आंसर इसमें क्या बनेगा? कौशल विकास मंत्रालय के साथ इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है। और हमारे मिनिस्टर कौन है? स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप के जो मिनिस्टर हैं उनका नाम है डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे हैं। This is again important question, clear. और अभी जो है यूपी स्टेट ने भी, यूपी स्टेट ने भी यानी कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश ने भी बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च करी स्किल डेवलपमेंट को और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करने के लिए यूथ के अंदर बहुत काम इन्होंने किए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? बी ऑप्शन बनेगा, स्किल डेवलपमेंट कौशल विकास मंत्रालय। यूनियन ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर जिनका नाम है अर्जुन मुंडा, इन्होंने जो है एक ई ई लॉन्च मतलब ई इलेक्ट्रॉनिकली लॉन्च किया processing centre that is TRIFED project. और ये ट्राईफेड कौन सी दो स्टेट्स के अंदर लॉन्च किया गया था? तो ये दो स्टेट जो थी वो थी एक छत्तीसगढ़, एक थी महाराष्ट्र। छत्तीसगढ़ एंड महाराष्ट्र में छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ का जो एरिया था वो कौन सा एरिया था ये पूछा जा सकता है। छत्तीसगढ़ का जो एरिया था that is Jagdalpur, Jagdalpur, ठीक है। और अगर मैं महाराष्ट्र की बात करता हूँ तो महाराष्ट्र में कहाँ पे लॉन्च किया गया था? रायगढ़, रायगढ़, रायगढ़ के अंदर ये बात करी गई थी, ये ट्राईफेड प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया अर्जुन मुंडा जी द्वारा। Very very important, clear. अभी एक चीज़ आपको बताता हूँ कि ट्राईफेड जो हुआ है हमारा ट्राईफेड, ठीक है, ट्राईफेड के जो चेयरपर्सन है इनका नाम पूछा जा सकता है आपसे। ट्राईफेड के चेयरपर्सन का जो नाम है that is Ramesh Chand Meena, Ramesh Chand Meena, ये इनको भी अभी रिसेंटली अपॉइंट किया गया था, Ramesh Chand Meena. Super important question है। अब आप कहेंगे कि सर ट्राईफेड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है tribal cooperative marketing develop, tribal cooperative marketing development federation of India. This is important. Ramesh Chandra Meena जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है। अभी ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर ने एक स्कीम चलाई थी जिनका नाम था प्रधानमंत्री वन धन योजना। प्रधानमंत्री वन धन योजना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वन धन योजना जाने के आप जितने भी वन की चीज़ें फॉरेस्ट के अंदर जो चीज़ें हैं आप यूज़ करो और इसको एक्सपोर्ट करो। और अभी जो है रिसेंटली एक यू एक ट्राइबल थी that is called Katkari. Katkari जो है एक ट्राइबल पीपल हैं, कहाँ से? शाहपुर महाराष्ट्र से। और ये रिसेंटली न्यूज़ में थे क्योंकि इन्होंने जो है गिलोय को, गिलोय जो कोविड नाइन्टीन के लिए बोलते हैं पीने के लिए, गिलोय को जो है आपको सेल करने की बात करी गई थी। ये ऑनलाइन जब आपका जब जैसे ही लॉकडाउन चल रहा था तो ऑनलाइन बेचने की बात करी गई गिलोय। और ये कौन बना रहे हैं जी? कटकरी कम्युनिटी बना रही है, कटकर ट्राइबल बना रहे हैं महाराष्ट्र शाहपुर से, महाराष्ट्र शाहपुर से। Super important, answer is C option is the correct one. तो देखिए जी ये है ट्राईफेड प्रोजेक्ट जगदा, it's Jagdalpur and Chhattisgarh के अंदर है। रायगढ़ कहाँ पे है? महाराष्ट्र के अंदर है।
एक नया लोगो बनाया है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने, कौन सी लेबर मिनिस्ट्री ने, कौन सी जो है लोगो बनाया है किस ऑर्गेनाइजेशन की लेबर मिनिस्ट्री ने, that is the labour bureau. Answer इसमें क्या बनेगा, Shram bureau. D option is the correct answer. तो मैं आपको दिखा देता हूं, तो इस तरीके का जो है ये आपका लोगो है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। अब बात करते हैं आपकी लेबर ऑर्गेनाइजेशन के साथ। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन 1919 में ही ये बनी थी और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, जिनेवा के अंदर हैं। कहाँ पे, जिनेवा के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। अभी योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ ने जो है रिलीफ मेजर यूपी स्टेट्स के लिए बोला था कि जितने भी डेली वेज अर्नर हैं उनको जो है हम प्रॉपर तरीके से जो है जो है रिलीफ प्रोवाइड करेंगे। और हमारे जो एक स्कीम चलाई गई थी आपकी लेबर मिनिस्ट्री द्वारा, जिसे हम कहते हैं national child labour project, national child labour project उसको कहा जाता है। इसके अंदर क्या होता है कि अगर 9 से 14 साल का बच्चा अगर किसी जोखिम भरे काम में काम कर रहा है तो उसको वहाँ से लेके आओ और वो प्रॉपर तरीके से उसको एजुकेशन दो और उसको वोकेशनल ट्रेनिंग दो, आपका मिड डे मील दो, स्टाइपेंड दो, हेल्थ केयर दो। तो ये बात करी गई थी national child labour project scheme के अंदर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। और ये जो है स्कीम किसकी है, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की। अगेन हमारे जो है, अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे हमारे जो लेबर मिनिस्टर हैं वो कौन है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे हमारे लेबर मिनिस्टर का नाम क्या है, लेबर मिनिस्ट्री का नाम क्या है। और ये हैं जी लेबर मिनिस्ट्री वाले, लेकिन कमेंट सेक्शन में नाम लिख के आप मुझे बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बुक लिखी गई है the grandparents bag of stories, grandparents bag of stories, ये किसने लिखी है, ये लिखा गया है जी, इसका नाम that is Sudha Murty. Answer इसमें क्या बनेगा जी आपका, ए ऑप्शन बनेगा, Sudha Murty is the correct answer, clear. और एक चीज़ आपको और बता देता हूँ कि अभी हमारे विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के मिनिस्टर जो हैं उनका नाम है स्मृति ईरानी जी, स्मृति जुबिन ईरानी नाम है इनका पूरा, स्मृति स्मृति जुबिन ईरानी। इन्होंने अभी एक रिसेंटली बुक जो है I mean to से लॉन्च करी है। उस बुक का जो नाम है that is called chronicles of extra chronicles of change champions, chronicles of change champions, super important question है, स्मृति ईरानी। एंड एक चीज़ और आपको बताता हूँ, मनोहर खट्टर जी के ऊपर भी एक बुक रिलीज़ करी गई है। मनोहर खट्टर जी जो हैं हमारे देश के पूर्व जो हैं आपके डिफेंस मिनिस्टर में भी थे और ये गोवा के सीएम भी थे। और इनकी जो बुक है मनोहर खट्टर जी के ऊपर extra ordinary life, extra ordinary life जो है ये एक बुक लिखी गई है। ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ जो है इसके ऑथर कौन है, that is सद सदगुरु पाटिल, सदगुरु पाटिल जो है इनका नाम है पूरा, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और अभी जो है एचआरडी मिनिस्ट्री जिसे हम कहते हैं एजुकेशन मिनिस्ट्री, उनके ना उनके जो मिनिस्टर हैं वो है रमेश पोखरियाल। इन्होंने एक बुकलेट लॉन्च करी है ताकि आप कोविड नाइन्टीन के अंदर अंदर जो है आप सेफ ऑनलाइन जो है लर्निंग कर सकें। और उस बुक का क्या नाम है, दैट इज़ क्रॉनिकल का जो बुकलेट का नाम क्या है, safe online learning in times of COVID nineteen, learning in times of COVID nineteen, very very important, clear, ये याद रखना है आपको। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सुधा मूर्ति, ए ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा, सुधा मूर्ति।
एक सर्वे हुआ था NCERT का, जिसमें बोला गया था कि कितने परसेंट स्टूडेंट जो हैं उनको बिल्कुल एक्सेस नहीं है स्मार्टफोन और लैपटॉप्स का, ताकि वो अपनी जो है ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर सकें। तो ये है आपका 27%, 27% आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, 27%। अब बात करते हैं NCERT की। NCERT के जो डायरेक्टर हैं उनका नाम है ऋषिकेश सेनापति। ऋषिकेश एच से पढ़ता है, एच साइलेंट है, ऋषिकेश सेनापति, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ऋषिकेश सेनापति इनके डायरेक्टर जनरल का नाम है। NCERT जो है ऑब्वियसली बात है आपके एजुकेशन मिनिस्टर के अंडर आएगी, और एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? रमेश पोखरियाल जी। और NCERT के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर हैं। और NCERT बना कब था? 1961 में बना था। आंसर इसमें 27 बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है कि कौन सी ऐसी स्टेट है जिसने जो लोग सर्व कर रहे हैं, जो रिटायर्ड सोल्जर्स हैं, उनको ग्राम पंचायत प्रॉपर्टी टैक्स उनको नहीं, वो मतलब वो नहीं पे कर सकते, उनको एग्जेम्पशन मिल चुकी है। तो ये कौन सी स्टेट ने घोषित करी है? ये महाराष्ट्र सरकार ने घोषित करा है। महाराष्ट्र सरकार is the correct answer, C option is the right answer. और प्रधानमंत्री ने अभी जो है रिसेंटली ई ग्राम, ई ग्राम स्वराज, ई ग्राम स्वराज स्वामित्व योजना जो है स्टार्ट करी है, ताकि आपकी जो है प्रॉपर तरीके से जो है गांव को डेवलप किया जा सके। और हमारे जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं और फैमिली वेलफेयर के रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं, पंचायती राज के मिनिस्टर हैं, नरेंद्र सिंह तोमर है उनका पूरा नाम, नरेंद्र सिंह तोमर। आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? Maharashtra is the correct one. World senior citizenship day कब मनाया जाता है? सीनियर सिटीजनशिप डे मनाया जाता है अगस्त ट्वेंटी फर्स्ट को, 21 अगस्त को ये सेलिब्रेट किया जाता है। अभी दो तीन याद करो। और फर्स्ट मार्च, फर्स्ट मार्च जो होता है वो ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन डे देखने को मिलता है। ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन डे मतलब आप किसी से भेदभाव ना करें। और world wild life day, world wild life day, world wild life day जो है हम थर्ड मार्च को मनाते हैं, 3 मार्च को। National doctors day, doctors day जो है हम सेलिब्रेट कब करते हैं? 1 जुलाई को, 1 जुलाई को। और लेबर डे 1 मई को यू जो है हम सेलिब्रेट करते हैं। आंसर इसमें क्या बनने वाला है? 21 August is the correct answer, 21 August. कौन सा बैंक ने डिसाइड किया है कि वो अपने सारे के सारे म्यूचुअल फंड बिजनेस ऑपरेशन को जो है वो सेल कर देगा, यानी कि बेच देगा? तो ये किसने किया है? येस बैंक ने बोला है कि सारे के सारे जो है वो अपने म्यूचुअल फंड बिजनेस कॉर्पोरेशन को, वो ऑपरेशंस को वो बेचने वाला है। येस बैंक ने बोला है। येस बैंक के हेडक्वार्टर अगेन मुंबई के अंदर है। येस बैंक ने अभी रिसेंटली जो है 24% जो है स्टेक्स लिए थे, कहाँ पे? डिश टीवी के अंदर। 24% डिश टीवी के अंदर जो है इन्होंने स्टेक्स लिए थे। और येस बैंक ने जो है, येस बैंक ने अभी रिसेंटली जो है लॉन्च किया था आपका इंस्टेंट लोन, यानी कि loan in seconds, loan in second जो है ये लॉन्च किया गया था येस बैंक द्वारा। और येस बैंक ने अभी जो है एक डिजिटल वॉलेट भी लॉन्च किया है जिसका नाम क्या है? Yuva pay. Yuva pay is the digital wallet, very very important. Answer इसमें क्या बनेगा जी आपका? Yes Bank is the correct one.
मनिका बत्रा ये हैं, ये बहुत बहुत मुझे मतलब इतनी प्यारी लगती है ना, मतलब इतना अच्छा खेलती हैं ये, बहुत ज़बरदस्त। मनिका बत्रा अभी रिसेंटली जो है इनको जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी मिला था और मेरे फेवरेट रो, रोहित शर्मा जी को भी मिला था, हिटमैन को भी मिला था आपके जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। और ये जो है किस किस अच्छा यही क्वेश्चन है हमारा, कौन सी स्पोर्ट के साथ संबंधित हैं? ये टेबल टेनिस के साथ संबंधित हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा table tennis. Super important question है, क्लियर। तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। तो जाने से पहले आपको बता दूं, इस लेक्चर की पीडीएफ आपको Telegram group doctor Vipan Goyal के नाम से मिल जाएगी। बाकी आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर के साथ, क्लियर। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, तो आपको करना क्या है, Study IQ आपको डाउनलोड करना है। जैसे Study IQ ऐप आपने डाउनलोड करी तो आपको बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाना है। तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा मेरा जीएस कोर्स, जो हमारा जो हमारा जो है थियरी कोर्स है, बड़ा comprehensive कोर्स मैंने इसको तैयार किया है। जनरल अवेयरनेस का जो कोर्स नज़र आएगा आपको लास्ट में नज़र आएगा। इसके अंदर जनरल अवेयरनेस के अंदर जो है आपको ईएमआई भी अवेलेबल है और जीएस कोर्स को VIP 500 coupon code use करके जो है आप डिस्काउंट ले सकते हैं। इकतीस तारीख इसकी लास्ट डेट है। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.